इस देश को उन गोरे अंग्रेजों से छुटकारा दिलाया था। आने वाले 15 अगस्त से पहले हमें इन काले अंग्रेजों से छुटकारा इस देश को दिलाना है। बीजेपी के पास ईडी है, सीबीआई है, बीजेपी के पास इलेक्ट्रल बॉन्ड का पैसा है, बीजेपी के पास ईवीएम है। बहुत सारे पार्टी के दिगर दिगर लीडरान जनता दल सेक्युलर से, बीजेपी से, एमआईएम से आप देखते हैं हर कोई कांग्रेस में शमूलियत इख्तियार कर रहे हैं, क्योंकि वो सब जानते हैं कि अगर इस देश को बचाना है, डेमोक्रेसी को बचाना है, तो वाहिद कांग्रेस पार्टी एक है जो आज हमारे मुल्क को, हमारे संविधान को बचा सकती है।
This video presented by Peace Islamic International School Branch Hagraga Road and Misbah Nagar Gulbarga. Students getting education for both the worlds. Best academic English education. Diploma in Arabic. 2023 admission started. Contact and visit school for more details.
आज Gulbarga की कांग्रेस की ऑफिस पर जाकर कांग्रेस पार्टी में शमूलियत इख्तियार की है। तमाम हमारी टीम ने कांग्रेस पार्टी में आज ज्वाइन किया है। साथ ही साथ हम आज मौजूद हैं बाबा साहेब अंबेडकर के स्टैचू के पास, जिन्होंने हमारे देश को कॉन्स्टिट्यूशन दिया, संविधान दिया। आज ये बीजेपी सरकार जिस संविधान को बदलना चाहती है, उसे देखते हुए हम आज कांग्रेस पार्टी में ज्वाइन हुए हैं। आज जगदेव गुत्तेदार डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट की मौजूदगी में, नॉर्थ एमएलए मैडम कनीज़ फातिमा साहिबा सिल्क चेयरमैन की मौजूदगी में हमने आज कांग्रेस पार्टी ज्वाइन की। इस मौके पर केयूडीए चेयरमैन मज़ार आलम खान साहब मौजूद थे, माइनॉरिटी प्रेसिडेंट नईम खान मौजूद थे, यंग डायनामिक लीडर वहाज बाबा मौजूद थे, अहमरुल इस्लाम साहब मौजूद थे, तमाम कॉरपोरेटर्स थे, अपोजिशन लीडर अजमल गोला साहब थे, वाहिद अली फातेह खानी साहब थे, एक्स माइनॉरिटी प्रेसिडेंट। साथ ही साथ मोमिनपुरा ब्लॉक के प्रेसिडेंट अहमद साहब मौजूद थे, नौजवानों के दिलों की धड़कन और मेरे बड़े भाई फराजुल इस्लाम साहब मौजूद थे, नूरुल इस्लाम साहब मौजूद थे। मैं तमाम का दिल की अमीक गहराई से शुक्रिया अदा करता हूँ जिन्होंने आज हमें कांग्रेस पार्टी में लिया। बहुत टाइम से हमारी बात इनसे चल रही थी, अल्हम्दुलिल्लाह वो दिन आज आया है। आज 15 अप्रैल है, जैसे कि आप सभी जानते हैं, हमारे बुज़ुर्गों ने 15 अगस्त के दिन इस देश को आज़ादी दिलाई थी, जिन्होंने अपना खून दिया, अपना वक्त दिया, अपना माल दिया, लड़ाई लड़ी, उन गोरे अंग्रेज़ों से छुटकारा दिलाया था। आने वाले 15 अगस्त से पहले हमें इन काले अंग्रेज़ों से छुटकारा इस देश को दिलाना है। बीजेपी को अगर कोई रोक सकता है तो वो सिर्फ वाहिद कांग्रेस पार्टी है। कांग्रेस पार्टी के अध्यक्ष एआईसीसी के प्रेसिडेंट जनाब मल्लिकार्जुन खड़गे जी का ये क्षेत्र है, यहाँ से आर के साहब उम्मीदवार हैं, उन्हें हमें भारी से भारी अक्सरियत से हमें उन्हें जिताना है। पूरे कर्नाटका में एक हिस्ट्री कायम करनी है यहाँ से हमें जिताकर। इंशाअल्लाह तमाम लोग इनका साथ दे रहे हैं। हर तरफ आर के साहब की लहर छाई हुई है। आज बहुत सारे पार्टी के दीगर दीगर लीडरान जनता दल सेक्युलर से, बीजेपी से, एमआईएम से आप देखते हैं, हर कोई कांग्रेस में शमूलियत इख्तियार कर रहे हैं, क्योंकि वो सब जानते हैं कि अगर इस देश को बचाना है, डेमोक्रेसी को बचाना है, तो वाहिद Congress Party एक है जो आज हमारे मुल्क को, हमारे संविधान को बचा सकती है। पूरे झूठे वादे कर कर बीजेपी सत्ता में काबिज हुई थी, सत्ता में आई थी। कि मैं पूछना चाहता हूं बीजेपी से कि इन 10 सालों में 20 करोड़ रोजगार कहां पर? आप देखते हैं देश में सबसे बड़ा करप्शन, देश में सबसे बड़ा स्कैम इलेक्शन बॉन्ड का मुद्दा है। ये कोई गोदी मीडिया उठाता हुआ नजर नहीं आता, जो आज हर नौजवान के मोबाइल में ये सोशल मीडिया के थ्रू आप देख रहे हैं कि News पहुंच रही है कि कितना करप्शन ये लोग कर चुके हैं। ये लोग जिस तरीके से हफ्ता वसूली बोलते हैं, फिरौती जिस तरीके से करते हैं, उस तरीके से ईडी सीबीआई को लगाकर ये पैसा वसूल करने का काम बीजेपी करती आ रही है। बीजेपी के पास ढेर सारा पैसा है, बीजेपी के पास ईडी है, सीबीआई है, बीजेपी के पास इलेक्ट्रल बॉन्ड का पैसा है, बीजेपी के पास ईवीएम है। ये सोचकर कहीं ना कहीं नौजवान घबराया हुआ है। मैं उन नौजवानों से कहना चाहता हूं कि रख हौसला, वो मंजर भी आएगा, कि रख हौसला कि वो मंजर भी आएगा, प्यासे के पास चलकर खुद समंदर भी आएगा। थक कर मायूस ना हो है नौजवान, मंजिल भी मिलेगी और वो मंजिल मिलने का मजा भी आएगा। मैं फिर एक बार तमाम Gulbarga डिस्ट्रिक्ट के नौजवानों से अदबन गुजारिश करता हूं कि आप Congress Party को जुड़िए और ख़ास तौर पे पोलिंग के दिन ज़्यादा से ज़्यादा, ज़्यादा से ज़्यादा जाकर 100% हम पोलिंग करने की कोशिश करें, क्योंकि जितने परसेंट पोलिंग होती है उससे कई ज़्यादा लोग वोट नहीं डालते हैं। ये सोच करके मेरे एक वोट से क्या होगा, आज आपके एक वोट से ही हम इस हिंदुस्तान को बचा सकते हैं, बेरोजगारी को ख़त्म कर सकते हैं, भूख भूख से जो लोग मर रहे हैं, परेशान जो हैं वो लोगों की भूख, उनको खाना पहुंचा सकते हैं, रोजगार दे सकते हैं। हम लड़कियां जो रात में ठीक से घूम नहीं पा रही हैं, जो बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ को जो नारा था, आज बेटी को जलाओ इस तरीके का बीजेपी करती आ रही है। पूरा पुलिस गुंडागर्दी पे उतर आई है, पूरा उनके कठपुतली बंद करना चाह रही है, अपोजिशन के तमाम लीडर्स को जेल में भरने का काम कर रहे हैं। आप देख रहे हैं, सोशल मीडिया के माध्यम से देख रहे हैं, आज सबको घरों के बाहर निकलना है। आप देखिए इलेक्ट्रॉनिक मीडिया कल का उठाकर देखिए, तमाम मीडिया में बताया जा रहा है कि सलमान खान के घर पे फायरिंग हुई, एक गोली सलमान खान के घर पे मारी गई। यह News को इतना वायरल किया जा रहा है, अहम News को दबाया जा रहा है। राहुल गांधी के हेलीकॉप्टर पर रुका कर वायनाड में चेकिंग होती है, 2 घंटे के लिए राहुल गांधी को रुकाया जाता है, कुछ उस हेलीकॉप्टर में नहीं मिलता, फिर भी उन्हें रुका कर 2 घंटे उनके खराब किए जाते हैं। इस तरह के काम सत्ता में आने वाली बीजेपी कर रही है। वो साम दाम दंड भेद यूज कर रही है। हम अपना वोट यूज करेंगे, हम अपना वोट की ताकत यूज करके इनकी औकात दिखाएंगे इंशाअल्लाह। शुक्रिया, जज़ाकल्लाह खैर।
आज अल्हम्दुलिल्लाह हमने Congress Party को ज्वाइन किया है। मैं सबसे पहले अल्लाह का शुक्रगुज़ार हूँ। उसके बाद मेरे वार्ड नंबर 24 की तमाम आवाम का, जिन्होंने मुझे पिछले कई दिनों से मेरे पीछे थे कि आप एक नेशनल पार्टी को ज्वाइन करो, तो आज मैंने मेरे एरिया की मीटिंग ली। मेरे तमाम एरिया के ज़िम्मेदार जो बुज़ुर्ग लोग थे उनसे मैंने पूछा। उसके बाद हमने तमाम लोगों ने ये डिसाइड किया कि आज कांग्रेस पार्टी ज्वाइन करेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह पिछले कई दिनों से हमारी कांग्रेस के कई सारे पार्टी के लीडर से बात चल रही थी। मोहतरमा कनीज़ फ़ातिमा जो कि Gulbarga के नॉर्थ एमएलए मैडम हैं, उनसे बात चल रही थी। फराजुल इस्लाम साहब जो एक डायनामिक लीडर हैं, उनसे बात चल रही थी। तो आज तमाम लोगों के मशवरों से हमने आज पार्टी को ज्वाइन किया है। इंशाअल्लाह आने वाले दिनों में आ, मैं समझता हूँ कि लास्ट टाइम कुछ छब्बीस हज़ार सत्ताईस हज़ार नॉर्थ से Gulbarga एमपी के लिए लीड मिली थी। इंशाअल्लाह ये बार हम इन पार्टी को मजबूत करेंगे और forty plus forty thousand plus Gulbarga north से लीड दिलाएंगे। और इंशाअल्लाह मैं समझता हूँ कि हंड्रेड परसेंट हम ये Gulbarga की सीट जीत रहे हैं। कांग्रेस पार्टी Gulbarga की एमपी की सीट ये बार हंड्रेड परसेंट जीत रही है। हम तमाम नौजवान एक हुए हैं। इंशाअल्लाह पार्टी के लिए रात दिन एक कर कर पार्टी के कैंडिडेट को जिताने की कोशिश करेंगे। इंशाअल्लाह हमारे जो Gulbarga के एक्स एमपी हैं और हमारे इस स्टेट के एक जो मजबूत लीडर हैं जनाब मल्लिकार्जुन खड़गे साहब, जो कि अपोजिशन में राज्यसभा में अपोजिशन लीडर हैं, एआईसीसी के ऑल इंडिया कांग्रेस कमेटी के प्रेसिडेंट भी हैं, उन्हें इस बार इंशाअल्लाह अगर इंडिया गठबंधन अगर मेजॉरिटी में आता है तो हमें उम्मीद है कि इंशाअल्लाह Gulbarga से Gulbarga से Gulbarga कर्नाटका से प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया हो गए, जो कि मल्लिकार्जुन खड़गे साहब रहेंगे। और मैं जनाब प्रियंक खड़गे साहब का शुक्रिया अदा करता हूँ और अजय सिंह साहब का शुक्रिया अदा करता हूँ, शरण प्रकाश पाटिल साहब का शुक्रिया अदा करता हूँ, एमएलए मैडम का शुक्रिया अदा करता हूँ, तमाम पार्टी के लीडर्स Gulbarga साउथ के एमएलए जनाब आलम प्रभु पाटिल साहब का शुक्रिया अदा करता हूँ, मज़हर आलम खान साहब जो जीडीए चेयरमैन हैं उनका शुक्रिया अदा करता हूँ, डिस्ट्रिक्ट माइनॉरिटी प्रेसिडेंट जनाब नईम खान साहब उनका शुक्रिया अदा करता हूँ, मेरे बड़े भाई जनाब अजमल गोला साहब उनका शुक्रिया अदा करता हूँ। और तमाम ये जो भी लोग हैं, रियाज भटको साहब हैं, गिज्जो गौस मत्तेमुड़ साहब हैं, खुसरो जागीरदार साहब हैं, ये तमाम लोग, अजीम शिरनी फ़रोज़ साहब हैं, ये तमाम लोग की कोशिश थी कि अहमद इस्लाम साहब हैं, जैदुल इस्लाम साहब हैं, फराजुल इस्लाम, ये तमाम लोगों की एक थिंकिंग थी कि यूथ को आगे लाएँ, Gulbarga के यूथ को आगे लाएँ। उसी तरह से उस, उन, उन्होंने मुझे भी चुना उसमें कि आप भी कांग्रेस पार्टी आएँ। वो लोगों के कहने पर हमने कांग्रेस पार्टी को ज्वाइन किया है। हमारे एरिया वालों की, वार्ड वालों की मेरे कहने पर पार्टी को ज्वाइन किया और इंशाअल्लाह पार्टी के लिए रात दिन काम कर कर इंशाअल्लाह जब तक पार्टी जीतेंगी नहीं यहाँ पर हम मेहनत करते रहेंगे।
This video presented by Peace Islamic International School Branch Hagraga Road and Misbah Nagar Gulbarga. Students getting education for both the worlds. Best academic English education. Diploma in Arabic. 2023 admission started. Contact and visit school for more details.